आपको अपनी शारीरिक आवश्यकताओं के अनुसार ही खाना पीना ग्रहण करना चाहिए। सभी तरह की विषयासक्ति कमजोर बनाती है। विषयों में आसक्त प्राणी वासनाओं का गुलाम होता है। सभी काम भोगों की इच्छा करना अपमानजनक और अभद्र है। लेकिन मैं तुम्हें कहता हूं कि शरीर की स्वाभाविक आवश्यकताओं की पूर्ति करना बुराई नहीं है। शरीर को स्वस्थ बनाए रखना एक कर्तव्य है, अन्यथा आप अपने मनोबल को दृढ़ और स्वच्छ नहीं बनाए रख सकेंगे और प्रज्ञा रूपी प्रदीप भी प्रज्वलित नहीं कर सकेंगे। ये लाइनें डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के लिखे उस ग्रंथ की हैं जिसे उन्होंने अपने जीवन के अंतिम यानी कि आज के दिन ही पूरा किया था, बुद्धा एंड हिज धम्मा। ये पुस्तक न सिर्फ तथागत गौतम बुद्ध की शिक्षाओं, उपदेशों को आसान तरीके से समझाती है, बल्कि उनके बारे में गलत तरीके से बताई गई कुछ अतार्किक धारणाओं का भी तर्कसंगत जवाब भी देती है। दरअसल तथागत का संपूर्ण दर्शन ज्ञान, विज्ञान और तर्क पर आधारित है, लेकिन उनके विरोधियों ने उनके नाम पर मनगढ़ंत धारणाओं के रूप में अपने एजेंडे को सेट कर दिया, जो कालांतर में तथागत के जीवन से जोड़कर वो कथाएं सुनाई जाने लगी। बाबा साहब का ये ग्रंथ उन्हीं अतार्किक कहानियों का तर्कपूर्ण जवाब देता है और यही कारण है कि जिन लोगों ने बुद्ध धर्म को देश से मिटाने की साजिश रची थी, वो जानबूझकर विदेशी कर्मकांडी विचारधारा वाले बौद्ध गुरुओं को अधिक महत्व देते हैं और आम्बेडकरी बौद्धों को तो वो बौद्ध मानने से ही इनकार कर देते हैं। बाबा साहब ने बुद्ध के तार्किक विचारों को सही तरीके से समझाते हुए ग्रंथ में उस घटना को समझाया है जिसके बारे में अब तक सरकारी पाठ्य पुस्तकों में भी झूठ परोसा जाता रहा है। एक आम नागरिक, विद्यार्थी या पढ़ लिखकर उच्च अधिकारी बन गए व्यक्ति को भी तथागत गौतम बुद्ध के गृह त्याग से जुड़ी एक अजीब सी कथा ही मालूम है। जैसे उन्होंने एक वृद्ध व्यक्ति, एक बीमार व्यक्ति और एक मृत व्यक्ति को देखा, तब से वो व्याकुल थे और इसका उपाय ढूंढने के लिए रात के अंधेरे में अपनी पत्नी बच्चे को छोड़कर एक तरह से धोखा देते हुए जंगल में चले गए। है ना बड़ा अजीब सा कारण।
क्या ये बात आप हजम कर सकते हैं कि अपनी उम्र के 29 साल में उस राजकुमार ने किसी भी बूढ़े होते व्यक्ति या बीमार होते व्यक्ति को मरते हुए न देखा हो? जबकि किसी राज्य में ये घटनाएँ रोज ही सैकड़ों की संख्या में होती रहती हैं। सवर्ण स्त्रियों में आजकल एक नया फैशन है, बुद्ध को स्त्री विरोधी बताने का, कि वो पत्नी को धोखे से छोड़कर चले गए थे, जबकि सच्चाई ये है कि उन्होंने एक भयंकर युद्ध के खिलाफ अपने ही मंत्रिमंडल से बगावत करके युद्ध करने से इनकार कर दिया था। तब उन्हें जबरन ही देश निकाला दे दिया गया था। उनके देश निकाले की खबर से उनकी पत्नी और पिता बहुत ज़्यादा शोकाकुल हो गए थे और उन्हें जाते वक्त राज्य की सीमा तक छोड़ने भी आए थे। ब्राह्मणों ने इस कहानी में अपनी मानसिकता घुसेड़ते हुए उन्हें रात के अंधेरे में भगोड़ा साबित करने की सैकड़ों किताबें लिख डाली, लेकिन पुरातत्व और ओरिजिनल स्क्रिप्ट हजारों सालों पहले जो दीवार पर उकेरी गई थी, उन तस्वीरों की कहानी से बुद्ध का सच स्पष्ट हो गया। और इसी सच को पूरे रेफरेंस के साथ जैसे ही बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने बुद्धा एंड हिज धम्मा इस किताब में लिखा तो ब्राह्मणों के होश उड़ गए थे और उन्होंने बुद्ध को बदनाम करने वाली किताबें अपने सबूतों के अभाव में छापना बंद कर दिया। बाबा साहब ने सिद्धार्थ गौतम के गृह त्याग की असली वजह तर्क के साथ सबके सामने रख दी। दरअसल शाक्य और कोलीय राज्य के बीच रोहिणी नदी के जल के बंटवारे का लेकर जो विवाद युद्ध का रूप ले रहा था, जिसको रोकने के लिए सिद्धार्थ को देश छोड़ना पड़ा और परिणाम स्वरूप युद्ध टल गया। राजकुमार सिद्धार्थ ने सोचा कि थोड़ी अवधि के लिए देश छोड़ने से दो राज्यों में अगर शांति आ सकती है तो उन्होंने विश्व शांति हेतु महाभिनिष्क्रमण का विचार कर लिया और परिणाम विश्व के सामने है। वो बिना बताए नहीं बल्कि घोषणा के साथ राजमहल से निकले थे। कपिल वस्तु की संघ सभा में सिद्धार्थ गौतम ने जो देश त्याग की घोषणा की थी, उसका पता माता यशोधरा को सिद्धार्थ के महल पहुँचने से पहले ही चल गया था। महल पहुँचने के बाद यशोधरा कैसे सभा की बातें और उनकी देश त्याग की घोषणा के बारे में खुलासा किया जाए, यह सोचकर सिद्धार्थ स्तब्ध रह गए कि यशोधरा ने ही स्तब्धता को भंग करते हुए कहा, संघ सभा में आज जो कुछ भी हुआ उसका पूरा वृतांत मुझे मिल चुका है। आपकी जगह अगर मैं भी होती तो कोलियों के विरुद्ध युद्ध के में सहभागी न होते हुए मैं भी वही कदम उठाती जो आपने उठाया।
मैं भी आपके साथ प्रवज्ञा स्वीकार कर लेती, लेकिन राहुल की जिम्मेदारी की वजह से मैं ऐसा नहीं कर सकती। आपको ये भी बता दें कि बुद्धा एंड his धम्मा इस ग्रंथ की रचना के कारण से भी एक और घटना जुड़ी हुई है। दरअसल उन्नीस सौ इक्यावन में कलकत्ता की महाबोधि सोसाइटी के जनरल पत्रिका के संपादक ने बाबा साहब से कहा कि वैशाख पूर्णिमा यानी कि बुद्ध जयंती के लिए एक लेख लिख दीजिए। बाबा साहब ने लेख लिख दिया कि बुद्ध का धम्म ही वह धर्म है जो भारतीय समाज को विज्ञान से जागृत कर, स्वीकार कर, विकसित कर सकता है। आधुनिक दुनिया के लिए बौद्धों का धम्म ही उत्तम धर्म है, जो वह इस दुनिया को विज्ञानवाद को बढ़ाते हुए, विकसित कराते हुए, सुख शांति प्रदान करते हुए आगे ले जाएगा। बौद्ध धर्म का तत्व ही विज्ञान है। बौद्ध धर्म का साहित्य इतना विशाल है कि कोई भी इस बुद्ध धर्म के बारे में पूरा पढ़ सकता है। इसी वजह से यह विकास की गति को बढ़ाता है। और जैसे ही ये लेख छपा, बाबा साहब को सैकड़ों पत्र और टेलीफोन कॉल्स आने लगे। सभी में एक ही अनुरोध था कि आप तथागत गौतम बुद्ध और उनके धम्म के बारे में विस्तार से लिखकर हमारा मार्गदर्शन कीजिए। और फिर बाबा साहब ने ये ग्रंथ लिख दिया। ये भी विचारणीय है कि आज ही के दिन वो ग्रंथ पूरा हुआ था और आज की रात ही उन्होंने अंतिम सांस ली थी। सिर्फ यही नहीं, बाबा साहब के सभी ग्रंथ तर्कसंगत तथ्यों के साथ आपकी आंखों को खोल देते हैं, सारे भ्रमों को तोड़ देते हैं। भले ही आज वो जीवित अवस्था में हमारे बीच नहीं है, लेकिन किसी भी तरह के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, न्यायिक या यूं कहे कि व्यक्ति, देश, समाज और समग्र विकास की राह में आने वाली सभी बाधाओं और सवालों का जवाब वो आज भी हमें दे रहे हैं और हमें देश और तमाम लोगों को रास्ता दिखा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।